Mast banao mastkhao किचन में आप सबका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं Sev tomatar की रेसिपी, जिसे हमने बच्चों को लंच बॉक्स में पराठों के साथ दिया है। इसे आप पूरी या रोटी के संग भी खाएँगे तो आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। ये बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। इसके साथ ही बच्चों को थोड़ा सैलड दिया है, थोड़े खीरे के स्लाइसेस दिए हैं और एक नींबू का टुकड़ा रखा है। बस हमारा लंच बॉक्स रेडी हो गया। अब इसे हम बंद कर देंगे। इसके साथ ही स्पून रखी है ताकि खाने में इजी हो। तो अब स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी। इसके लिए कढ़ाई में हमने चार से पाँच चम्मच रिफाइंड तेल लिया है। उसमें थोड़ा सा जीरा डाल रहे हैं, आधा चम्मच, आधा चम्मच mustard seeds डाल रहे हैं। एक हरी मिर्चा काट के डालिए, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो। थोड़ा सा हींग डालेंगे। अब इसे हम दो टमाटर काट के बारीक बारीक काट के डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। और अभी सीज़न से मटर आ रहे हैं तो उनका टेस्ट सब्जी में बहुत अच्छा आता है, तो थोड़े से मटर डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और दो मिनट के लिए कवर कर देंगे। अब दो मिनट बाद हम दो टमाटर इसमें कस के डालेंगे। आप मिक्सर ग्राइंडर में पीस के भी डाल सकते हैं क्योंकि ये जल्दी कुक हो जाएँगे। इसके लिए इसे इसे हमने बाद में ऐड किया है। बस अब ये जब तक कुक हो रहे हैं तब तक हम इसके लिए गरम मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके हम दो चम्मच साबुत धनिया लिया है, दो चम्मच जीरा ले रहे हैं, एक तेज़पत्ता लेंगे, दो छोटे दालचीनी के टुकड़े लेंगे, चार इलायची लेंगे, चार लौंग लेंगे और चार से पाँच सूखी लाल मिर्च लेंगे। अब इसे हम दो से तीन मिनट रोस्ट करेंगे। जब ये रोस्ट हो जाएगी तो अब इसे ठंडा करके इनका एक पाउडर बना लेंगे। ये गरम मसाला बहुत ही टेस्टी होता है। अगर आप इसे किसी भी सब्जी में डालेंगे तो ये नॉर्मल जो गरम मसाला यूज़ करते हैं उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अब हमारे टमाटर भी कुक हो चुके हैं, हम चेक कर लेते हैं इन्हें। अब इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच मिर्चा पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे और आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे थोड़ा कुक होने देंगे जब तक ये ऑयल ना छोड़ दे। अब इसमें से ऑयल निकलने लगा है। अब मटर को भी चेक कर लेंगे कि वो कुक हो गए या नहीं। इन्हें अभी मटर थोड़े से और कुक होंगे। इसके बाद हम इसमें आधा ग्लास दूध डाल देंगे। आप पानी भी यूज़ कर सकते हैं, पर अगर इसमें आप दूध का यूज़ करेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब जब तक हमारा दूध बॉयल हो रहा है इसमें, तब तक हम थोड़ी थोड़ी कसूरी मेथी रोस्ट कर लेते हैं। अब इसमें कसूरी मेथी को भी ऐड कर देंगे। अब इसमें एक कटोरी सेव ले रहे हैं, आप कोई भी सेव ले सकते हैं, हमने मोटी वाली ली है। थोड़ी सी धनिया पत्ती डालेंगे काट के, एक चम्मच के करीब गरम मसाला डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब इसे थोड़ा सा नमक डालेंगे। सेब में ऑलरेडी नमक है तो थोड़ा सा ही नमक हम यहाँ पे डालेंगे और एक चम्मच घी डालकर बस इसे हम और ज़्यादा पतला भी नहीं करेंगे और ज़्यादा कुक नहीं करेंगे। बस हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए कवर कर देंगे दस मिनट के लिए। बस दस मिनट बाद हम इसे सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना प्यारा है और इसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा है। थोड़ी सी गार्निशिंग करेंगे सेब से, थोड़े से धनिया पत्ते रखेंगे।
I hope कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा। Thank you so much.